Hello friends, welcome back to our channel myself Archana, my simple parlour blog channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
सो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही इजी और आसान तरीके से threading kaise karte hain वो दिखाने वाली हूँ और दो तरीके से आप threading कर सकते हैं वो भी आप लोगों को आज के वीडियो में मैं दिखाऊंगी, तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए। सो, सबसे पहले मैं क्या की हूँ, एक स्पूली की हेल्प से अपर डायरेक्शन में मैंने कोम कर लिया है। उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा लेंथ है उसको मैं कट डाउन कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से अच्छे से मैं बराबर से काट रही हूँ। उसके बाद मैं पाउडर लगा रही हूँ। आप लोगों ने नोटिस किया होगा मैंने पाउडर पहले नहीं लगाया है। वो इसलिए नहीं लगाया है फ्रेंड्स, जो भी बिगनर है, न्यू न्यू ये सब कुछ काम कर रहे हैं, थ्रेडिंग्स वगैरह, हेयर कट जो भी है सब कर रहे हैं, उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है। पाउडर मैंने इसीलिए नहीं लगाया है, पाउडर लगाने से जितना भी हेयर है वो ढक जाता है फ्रेंड्स, तो अच्छे से दिखाई नहीं देता है। जो बिगनर है उनको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने आज इस तरीके से वीडियो बनाया है ताकि आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा आसान हो। ओके फ्रेंड्स, तो इससे इसके बाद मैंने अभी पाउडर लगाया है, बहुत ही कम लगाया है फ्रेंड्स, ताकि जितना भी हेयर है अच्छे से दिखे। और यहाँ पे मैंने थोड़ा जूम कर लिया है ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखा पाऊँ। और आप लोगों ने नोटिस किया होगा मैंने क्लाइंट को अच्छे से eyebrow को पकड़ा दिया है। देखिए किस तरीके से जो नीचे वाला हैंड है ना फ्रेंड्स, उसे मैंने हल्के हाथों से पकड़वाया है और जो ऊपर का हाथ है उसे मैंने अच्छे से बोला है क्लाइंट को कि अच्छे से आप लोग आप खींच लीजिए, तो वैसे ही किया है। उसके बाद मैं जितना भी फ्रेंड्स नीचे हेयर है एक्स्ट्रा वाला उसको पहले मैं क्लीन कर रही हूँ। देखिए पहले ही मैं शेप नहीं दे रही हूँ, सबसे पहले मैंने जो भी एक्स्ट्रा है उसे मैंने क्लीन कर लिया है। देन मैं अभी क्या करूँगी फ्रेंड्स, अभी मैं eyebrow को शेप दूंगी। और eyebrow को शेप मैं कैसे दे रही हूँ देखिए, eyebrow को फ्रंट से हमें शेप देना है और फ्रेंड्स हमें बाल को यहाँ पे फंसाना है। ओके, फंसा के हमें धीरे धीरे खींचना होगा और एक लाइन क्रिएट करना होगा। ओके फ्रेंड्स, देखिए मैं किस तरीके से कर रही हूँ, बड़े आराम से, थोड़ा टाइम लेके अच्छे से ध्यान दे के करना होगा फ्रेंड्स। जो भी नए हैं, बिगनर्स है, वो जल्दी जल्दी ना करे, हड़बड़ाहट में गड़बड़ हो सकता है फ्रेंड्स, इसीलिए बहुत ही आराम से शांति से करिए टाइम लेके, तो आपका eyebrow बहुत ही अच्छा बनेगा। बस आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है कि आपने जो लाइन क्रिएट किया है उसी लाइन को मेंटेन करना है। मिडिल तक जाते ही आपको थोड़ा सा थ्रेड का जो मतलब थ्रेड है उसको थोड़ा सा तिरछा करना होगा, अपना हैंड्स को मूवमेंट्स देना पड़ेगा, तभी आपका शेप बनेगा। आई होप आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ। देखिए मैं ऊपर भी सेम तरीके से कर रही हूँ, एक लाइन क्रिएट किया है, उसके बाद मिडिल तक जाते ही अपने हैंड्स को मैं मूवमेंट्स की हूँ, थोड़ा सा तिरछा की हूँ, तभी मेरा देखिए थोड़ा सा आर्च टाइप का eyebrow बन गया है। वैसे मेरे क्लाइंट का ज़्यादा eyebrows तो है नहीं, आप देख ही सकते हैं, तो इस तरीके से मैं कर रही हूँ। उसके बाद मैं मिडिल का भी जो हेयर है छोटा छोटा उसे भी क्लीन कर ली हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो मेरा एक साइड का eyebrow डन हो चुका है। बस अभी मैं रैंडमली फोरहेड का मैं हेयर उठा रही हूँ, इनको फोरहेड भी करना था तो अच्छे से मैं फोरहेड को क्लीन कर लूँगी। आप भी करिएगा ऐसे ही, बहुत ही अच्छे से हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट में बताइएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो Bel icon है उसे भी हिट कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूँ आप लोगों के पास notification जाए। और आप अगर ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो कर दीजिएगा। मैं अपने Facebook page का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ओके फ्रेंड्स, तो मैं सेम तरीके से मैं दूसरे साइड पे भी कर रही हूँ, लेकिन मैं थोड़ा सा यहाँ पे अलग कर रही हूँ। मैं बोला था ना कि दो तरीके से आप लोग threading कर सकते हैं, तो मैं इस वाले थ्रेड पे मैं शुरू से ही मैं शेप दे रही हूँ। देखिए फ्रंट से मैंने स्टार्ट किया है तो मैं एक लाइन क्रिएट की हूँ, शेप देते हुए मैं नीचे का हेयर क्लीन कर रही हूँ। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन पहले वाला जो मैंने थ्रेड उठाया है, आप अगर बिगिनर हैं तो आप उस तरीके से उठाइए फ्रेंड्स। पहले क्लीन कर लीजिएगा, उसके बाद आप शेप दीजिएगा। और अगर आपको लगे कि हाँ मैं पहले शेप दे के भी अच्छे से कर सकती हूँ तो आप ये वाला मतलब टेक्निक अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप शेप दीजिए, और शेप कैसे देंगे, फ्रंट से आप स्टार्ट करेंगे, एक लाइन क्रिएट करेंगे और आपको धीरे धीरे शेप देते हुए जाना है और हेयर रिमूव करते हुए जाना है। वैसे मेरे क्लाइंट का eyebrow ज़्यादा घना नहीं है, इसीलिए फटाफट हो रहा है, तो आप भी इस तरीके से करिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो अभी मैं ऊपर का हेयर उठा रही हूँ। वैसे ऊपर का ज़्यादा उठाना नहीं पड़ता है, ऊपर का बस हल्का हल्का लाइंस आपको मेंटेन करना होता है। जो भी आप लाइन देंगे वो लाइन पे आपको पूरे हेयर को उठाना है। और जब भी आपका मिडिल तक हो जाए eyebrow उठाना, उसके बाद आप तिरछा कर लेंगे। देखिए अभी मैं थोड़ा सा थ्रेड को तिरछा की हूँ, अपना हैंड्स को मूवमेंट्स दी हूँ।
बड़े आराम से आप लोग करिएगा। आप लोग अगर नए नए ये सब कर रहे हैं तो बड़े आराम से करिएगा, क्योंकि eyebrow एक ऐसा चीज़ है, अगर वो बिगड़ जाए तो पूरा फेस अच्छा नहीं दिखता है, बहुत गंदा दिखता है फ्रेंड्स। तो आप बहुत ही आराम से करिएगा और क्लाइंट जैसा चाहते हैं वैसा करके दीजिएगा, तो आप बहुत ही अच्छे से आपका ग्रो होगा सब कुछ। तो आप आराम से करिएगा। और इस तरीके से मैं जैसे बता रही हूँ, आपको अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट्स में ज़रूर बोलिएगा, और अगर कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप वो भी बताइएगा, मैं और अच्छे से डिटेल में बताऊँगी। Then मेरा पूरा eyebrow करना हो गया है। अभी मैं क्लीन करके एक ब्रश की हेल्प से मैं अभी मॉइस्चराइज़र लगा दी हूँ। उसके बाद मैं आपको फुल फेस दिखा रही हूँ फ्रेंड्स कि कैसा लग रहा है। तो देखिए ये रहा फाइनल लुक, कैसा लग रहा है देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, बाय बाय।